जय हिंद दोस्तों, Rakshit khanna के इस चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको इक्वल MSP से जुड़ी जानकारी दूँगा। जैसा आपको पता है, इक्वल MSP की जो अगली सुनवाई है वो है 9 नवंबर को, और ये पूरी उम्मीद लगा सकते हैं कि 9 नवंबर को फाइनल जजमेंट आ जाए इक्वल MSP को लेकर। ओ आर जे सी ओस की पंद्रह पाँच सौ MSP हो जाए या उनकी बढ़ जाए MSP. और दोस्तों, सारे एविडेंस, सारे प्रूफ लगाए जा चुके हैं, बस छोटी सी सुनवाई ये बाकी है और ये हम पूरी उम्मीद करते हैं कि ये सुनवाई ओ आर जे सी ओस के पक्ष में आ जाए 9 तारीख को और हमें एक नई डेट, एक नई तारीख देखने को ना मिले। दोस्तों, एक ऑफिसर है जिनका रैंक है मेजर जनरल, इनका नाम है दुर्गेश शर्मा। इन्होंने एक टेबल बनाई है और ये टेबल है इक्वल MSP को लेकर। आपको सोचने की जरूरत नहीं है कि एक ऑफिसर इक्वल MSP की एक टेबल बना के दे रहा है ओ आर जे सी ओस के लिए। दोस्तों, ये अच्छी बात है अगर ये बना के दे रहे। Equal MSP table as per orop, यानी orop टेबल के बेस पर इन्होंने इक्वल MSP की टेबल बनाई है कि अगर ओ आर जे सी ओस की MSP बढ़ जाती है तो किस तरीके से उनको pension पे फायदा होगा। तो दोस्तों, आप नीचे देख रहे हैं, यहाँ पे सिग्नेचर भी कर रखे हैं और एक ये पीडीएफ बना के भेजी है। इसमें रैंक वाइज इनकी pension ले रखी है, क्वालिफाइंग सर्विस ले रखी है और MSP का अमाउंट भी ले रखा है कि अगर ओ आर जे सी ओस को पंद्रह पाँच सौ MSP मिलती है तो कैसे pension पे फायदा मिलेगा। दोस्तों, मैं आपको ये रैंक वाइज समझाऊँगा। सबसे पहला रैंक है सिपाही, क्वालिफाइंग सर्विस 17 साल, pension ले रखी है इसमें orop 2 की अट्ठारह आठ सौ सात। दोस्तों, MSP अगर आपकी पंद्रह पाँच सौ होती है तो इसके अकॉर्डिंग पंद्रह पाँच सौ का आधा कितना हुआ, 7,750। और 7cpc की जो MSP थी 5,200, उसका आधा हुआ 2,600, यानी 2,600 आप पहले ही ले रहे थे। तो 7,750 में से 2,600 हम माइनस करेंगे तो आता है 5,150, यानी 5,150 का फायदा आपको pension पे मिलेगा अगर इक्वल MSP होती है, पंद्रह पाँच सौ होती है। जैसे एक सिपाही अट्ठारह आठ सौ सात, तो MSP अट्ठारह आठ सौ सात में 5,150 ऐड कर दिया तो टोटल हो गया 23,957। और उसमें डी अगर हम इंक्लूड करें 46% तो आता है 11,021, तो टोटल pension 34,978। ऐसी दोस्तों नायक का इन्होंने ले रखा है बीस एक सौ सात, इस पे 5,150 हम ऐड करेंगे तो टोटल होगा 25,257। अब इस पे 46% डी है ग्यारह हजार छह सौ उन्नीस, तो टोटल pension हो गई 36,876।
ऐसे दोस्तों हर एक रैंक का दे रखा है, एक हवलदार का भी ले रखा है इक्कीस सात सौ बयासी, फिर उसमें पांच हजार एक सौ पचास, यानी जितनी आपकी बेसिक pension है उसमें आप अमाउंट ऐड कर देंगे पांच हजार एक सौ पचास, फिर जो टोटल आएगा फिर आप उसका डीए निकालेंगे छियालीस परसेंट, डीआर निकालेंगे। फिर दोस्तों आप ऐड कर देंगे तो टोटल एक हवलदार की pension बन जाएगी thirty nine thousand three hundred twenty one. ऐसी ऑनरी नायब सूबेदार जिसकी तेईस हजार सात सौ पचास है उसमें पांच हजार एक सौ पचास ऐड करेंगे तो टोटल आएगा अट्ठाईस नौ सौ, फिर इसका छियालीस परसेंट तेरह हजार दो सौ चौरानवे, तो अट्ठाईस नौ सौ प्लस तेरह दो सौ चौरानवे तो बयालीस हजार एक सौ चौरानवे एक pension ऑनरी नायब सूबेदार की। तो दोस्तों आप यहाँ पे देख रहे हैं सिपाही से लेके ऑनरी कैप्टन तक कैलकुलेशन कर रखी है इक्वल MSP को लेके। दोस्तों अगर इक्वल MSP होती है तो हंड्रेड परसेंट आपकी pension बढ़ जाएगी। दोस्तों ये तो उन्होंने O R O P two की बेसिक pension ली है। दोस्तों O R O P two के टेबल में तो कोई छेड़छाड़ होगी नहीं, कोई टेबल में तो करेक्शन नहीं होगी, बस जो भी MSP बढ़ाई जाएगी वो आपकी बेसिक pension में ऐड होती जाएगी, जो भी आपकी बेसिक pension है। इस तरीके से आपकी pension बढ़ाई जा सकती है अगर MSP बढ़ती है या फिर इक्वल होती है ऑफिसर के। तो दोस्तों सारा कुछ यहाँ पे समझा रखा है। ऐसी सूबेदार के लिए रखी है तीस साल में, जैसे इकतीस हजार है O R O P two में, तो पांच हजार एक सौ पचास ऐड कर देंगे तो आता है छत्तीस एक सौ पचास, तो छत्तीस एक सौ पचास का छियालीस percent sixteen thousand six twenty nine, तो टोटल pension हो जाएगी fifty two thousand seven hundred seventy nine, यानी पांच हजार एक सौ पचास का आपको यहाँ पे फायदा मिलेगा अगर पंद्रह पांच सौ की MSP होती है। तो दोस्तों हम ये पूरी उम्मीद करेंगे कि नौ तारीख को फाइनल जजमेंट आ जाए ओ आर जे सी के फेवर में, हम ये पूरी उम्मीद करते हैं, एक नई तारीख हमें देखने को ना मिले। तो दोस्तों आप क्या समझते हैं, क्या नौ तारीख को फाइनल जजमेंट आ जाएगा ओ आर जे सी के पक्ष में? आप क्या समझते हैं, आप नीचे comment करिएगा। तो दोस्तों ये वीडियो था आपके लिए जिसमें मैंने आपको समझाया कि एक ऑफिसर ने एक टेबल बनाई है इक्वल MSP को लेकर। तो दोस्तों वीडियो आपको अच्छा लगता है वीडियो को लाइक करें और इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thank you so much.